हे दोस्तों, welcome to this channel. मैं हूँ राहुल और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Linux के इंट्रोडक्शन को। इसके साथ साथ Linux और Unix के कुछ हिस्ट्री के भी बारे में बात करेंगे। तो ये एक Linux का सीरीज चल रहा है, तो अगर आपको सारे वीडियोस देखना है तो आई बटन को चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए देख लिया जाए। तो पहले जानते हैं Unix के हिस्ट्री के बारे में। In 1960 General Electronics MIT Bell Labs develop an OS called Multics. तो यहाँ पर जनरल इलेक्ट्रॉनिक्स, MIT और बेल लैब्स ने मिलकर 1960 को एक नया operating system इन्वेंट किया था, जिसका नाम रखा गया था Multics. Multics is a multi user and multitasking operating system for mainframe computers. तो ये जो मल्टिक्स था ये multi user and multitasking operating system था जो कि मेन फ्रेम कंप्यूटर्स के लिए बनाया गया था। और कुछ टाइम बाद मल्टिक्स को एक अनसक्सेसफुल ओएस डिक्लेयर कर दिया गया था। लेकिन ये जो तीन लैब्स मिल के इस ओएस को डेवलप किए थे, इनमें से बेल लैब्स के एक साइंटिस्ट जो कि थे केन थॉम्पसन, और उन्होंने मल्टिक्स operating system से इंस्पायर होकर अपना खुद का एक operating system डेवलप किया था जिसका नाम रखा गया था Unix. तो इसका स्पेलिंग कुछ इस तरह का था, UNICS, जिसका फुल फॉर्म है Uniplexed Information and Computing System. और इसके कुछ टाइम बाद 1978 के दौरान केन थॉम्पसन और डेनिस रिची जो कि थे सी के क्रिएटर, इन दोनों ने मिलकर Unix ओएस के kernel को सी लैंग्वेज के द्वारा रीमॉडिफाई करके इसका फिफ्थ वर्जन रिलीज़ किया था। और इसके बाद जाके Unix डेवलपमेंट दो अलग-अलग ब्रांचेस में डिवाइड हो गया था। पहला जो वर्जन था वो था सिस फाइव यानी कि सिस्टम फाइव, और दूसरा था BSD। तो ये दो अलग-अलग फील्ड में Unix डेवलपमेंट स्प्लिट हो चुका था। और बाद में जाके इसी Unix को मॉडिफाई करके यानी कि इसका कोड वगैरह यूज़ करके Linux operating system बनाया गया था। तो हमको Linux का बहुत सारा वर्जन्स देखने को मिलता है। तो यहाँ पर कुछ वर्जन सिस्टम फाइव को फुल्ली सपोर्ट करता है और कुछ तो BSD को सपोर्ट करता है। तो अगर हम इसके कुछ Features की बात करें तो ये एक मल्टी यूज़र और मल्टीटास्किंग operating system है। इसके अलावा इसमें हमको एक हायरार्किकल फाइल सिस्टम देखने को मिलता है, जिससे कि जितना भी फाइल्स वगैरह होता है वो एक हायरार्की के अंदर अरेंज होके रहते हैं। इसके अलावा Linux एक portable सॉफ्टवेयर है जिसको कि अगर हम किसी भी स्टोरेज डिवाइस में इंस्टॉल करते हैं तो उसको हम डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम में रन करवा सकते हैं। और जो लास्ट फीचर है Linux का वो है टूल्स फॉर प्रोग्राम डेवलपमेंट। तो यहाँ पर हमको वाइड रेंज ऑफ टूल्स देखने को मिल जाते हैं जो कि मेनली प्रोग्रामर्स और developers के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहते हैं।
तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट फीचर Linux के। अब अगर Structure की बात करें तो यहाँ पर हमको कुछ इस तरह का Structure देखने को मिलता है Linux का। तो यहाँ पर पहले हमको देखने को मिलता है एप्लीकेशन प्रोग्राम्स, उसके नीचे का जो लेयर है वो है kernel का, और अंत में हमको देखने को मिलता है हार्डवेयर। तो ये जो kernel होता है ये प्रोग्राम और हार्डवेयर के बीच में एक इंटरफेस के जैसा काम करता है। तो ये जो kernel होता है ये डायरेक्ट एप्लीकेशन प्रोग्राम और हार्डवेयर को कनेक्ट करता है, यानी कि जो एंड यूज़र होता है वो डायरेक्टली हार्डवेयर को एक्सेस नहीं करता, वो kernel को एक्सेस करता है और kernel के थ्रू वो हार्डवेयर utilities को एक्सेस कर पाता है। अब अगर सेल की बात करें तो सेल एक तरह का कमांड लाइन प्रॉम्प्ट है जिसके अंदर हम जाके कमांड्स को टाइप करके अपने मन मुताबिक काम को कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमको विंडोज़ के जैसा जी you I user interface देखने को नहीं मिलता, यहाँ पर कमांड लाइन के थ्रू हमको अपना टास्क वगैरह फुलफिल करना पड़ता है। तो फिलहाल के इस वीडियो में हमने Linux के इंट्रोडक्शन को देखा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। Thank you दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। हम फिर मिलेंगे अपने अगले वीडियो में।